मुंबई महानगर पालिका में शिवसिना और भार्तिय जन्ता पार्टी ने कल होने वाली स्थाई समिती की बैठक भी बगेर कोई वजह बताय रद कर दी किया चूपा रही है सत्ता पक्ष क्यूं जवाब देने से भाग रही है सरकार जिस बस सर्विस के पिछले आठ दिनों से बंध होने के कारण 26 लाख मुंबई कर रोजाना परेशान हो रहे है सत्ता पक्षुस पर चर्चा बैस्ट की हरताल का आठवा दिन मुकमल हो चुका है और आप यकीन करेंगे के सेना भाजब किस तरीके से सवालों के जवाब देने से भाग रही है उसका एक उधारन अभी हमारे सामने आया है जैसे कि आपको मालूम है कुछ दिन पहले बैस समयती की मीटिंग थी बीएस्टी की मीटिंग थी उस मीटिंग में जान बुच कर सेना के नगर सेवकों से कहा गया कि आप मीटिंग में लेट आओ और फिर कोरम पूरा ना हुआ ये कहकर मीटिंग खतम कर दी गई मीटिंग कॉल ही नहीं की गई मीटिंग शुरू ही नहीं की गई वो सवालों के जवाबाद देने के लिए तैयार नहीं थे कल वही चीज सवागरा में सदन में भी दोहराई गई सदन शुरू होता है नॉर्मली चार पांच घंटे चलता है कभी कभी आदी रात को भी चलता है कल मेर ने सवागरा शुरू की और दस मिनिट में बारा मिनिट में सवागरा खतम कर दी और इतना इंपॉर्टन विश है जिस पे 26 लाख मुंबई कर डेली जिस से सफर करते हैं जिस में ट्रेवल करते हैं और वो आट दिनों से मुंबई की सड़कों पर मौजूद नहीं है वो चीज जो सौ साल से मुंबई करों को फाइदा पहुचा रही है और उस पे सवागरा में चर्चा ही होने नहीं दी गई खेर वहाँ पर भी मैंने अपना इहतिजाज दर्ज कराया विरोध दर्ज कराया महापर के कारियले के बाहर अब ऐसी उमीद थी कि मैं वक्स कमिटी का भी सदस्य हूँ आपने बेस समयथि में नहीं उठाया सबागरा में नहीं उठाने दिया चलो इस्तापत्य समयथि के अंदर मैं इसको जोर शूर से उठाओंगा अभी आदा घंटा पहले मेरे मुबाइल पर SMS आता है और जिसमें ये कहा जाता है कि वक्स कमिटी की मीटिंग भी कल की जो है वो कैंसल कर दी गई है और अगली मीटिंग कब होगी उसके बारे में कोई मालूमात नहीं सेना भाजब को जवाब देना होगा कि वो सवालों के जवाब देने से क्यों घबरा रही है और क्यों भाग रही है क्या वज़ा है बेस्ट को दोबारा अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए सिर्फ तीन हजार करोड की जरूरत है और मुंबई महानगर पालिका के पास 71,000 करोड का fix deposit है यह जो चीज़ 3,000 करोड में खड़ी हो सकती है और आपके पास ऐसा नहीं है कि पैसा नहीं है ना करने के कामों के लिए आपके पैसा एड़िस हो जाता है उसको फाइदा पहुचाने के लिए आप ना उसको जिन्दा करने के लिए तयार है ना उसको दुरुस्त करने के लिए तयार है यहां तक कि उस पे चर्चा करने के भी आप मूड में नहीं है बहुत ही शरम की बाद